हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Earn Life with Poonam में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम अदरक के फायदे और उससे होने वाले नुकसान के बारे में जानेंगे। फ्रेंड्स, दुनिया के सबसे ज़्यादा उपजाए जाने वाले मसाले के रूप में अदरक दुनिया का सबसे बहुत उपयोगी औषधीय गुण वाला पदार्थ है। ऐतिहासिक अभिलेखों से भी पहले से भारत और चीन में अदरक को एक मसाले और औषधि के रूप में उपजाया और इस्तेमाल किया जाता है। भारत के आयुर्वेदिक ग्रंथों में अदरक को सबसे महत्वपूर्ण बूटियों में से एक माना गया है, यहाँ तक कि उसे अपने आप में औषधियों का पूरा खजाना बताया गया है। सौ से ज़्यादा बीमारियों में इस चमत्कारी मसाले के औषधीय लाभों का अनगिनत अध्ययन किए गए हैं। आयुर्वेदिक चिकित्सक इसको एक शक्तिशाली पाचक के रूप में लेने की सलाह देते हैं, क्योंकि यह पाचक अग्नि को भड़काता है और भूख बढ़ाता है। इसके पोषक तत्व शरीर के सभी हिस्सों तक आसानी से पहुंच पाते हैं। इसका इस्तेमाल पेट की समस्याओं, मतली, दस्त, हैजा, दांत दर्द, रक्तस्राव, जोड़ों के दर्द और गति के कारण होने वाली परेशानी के उपचार में भी किया जाता है। अदरक का इस्तेमाल हर घर में होता है। लोग इसका इस्तेमाल खाना बनाने में करते हैं। इसके अलावा इसको खांसी मिटाने के लिए भी यूज़ किया जाता है। अदरक की तासीर गर्म होती है। अदरक में इन्फ्लेमेटरी कंपाउंड होते हैं जो आपके शरीर के भीतर फ्री रेडिकल और पैथोजन से लड़ता है। पोषक तत्वों और बायोएक्टिव यौगिकों से भरा हुआ अदरक आपके शरीर और दिमाग के लिए लाभकारी होता है। अदरक को फ्रेश, सूखा पाउडर, ऑयल या जूस के रूप में लिया जा सकता है। खाने की चीज़ों और सौंदर्य प्रसाधन के आदि में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अदरक एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है। शरीर को नुकसान पहुंचाने वाले फ्री रेडिकल्स और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के कारण ही पनपते हैं। इस चलते अदरक के सेवन से शरीर कई रोगों से दूर रहता है। अदरक पाचन से जुड़ी दिक्कतों जैसे कब्ज, पेट में गैस, एसिडिटी और उल्टी आने की दिक्कतों से छुटकारा दिलाता है। अदरक सर्दी और जुकाम का आयुर्वेदिक नुस्खा है। एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर अदरक जोड़ों के दर्द से निजात दिलाने में मददगार है। अदरक के सेवन से बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद मिलती है। अदरक बड़ी शुगर को कम करने में मदद करता है। यह ब्लड प्रेशर को कम करता है और खून के दौरान को बढ़ाता है। यह पीरियड पेन को कम करता है। अदरक में एंटीवायरल, एंटीटॉक्सिक और एंटीफंगल गुण होते हैं। यह शरीर के ताप का निकास और पसीने को उत्तेजित कर हल्के बुखार को दूर करता है। अदरक में प्रभावशाली एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो गाउट, रेवमेटाइड अर्थराइटिस और ऑस्टियोआर्थराइटिस से संबंधित दर्द का इलाज करने में मदद करते हैं। पोटेशियम में उच्च अदरक दिल के स्वास्थ्य के लिए उत्कृष्ट है। अदरक में मौजूद मैग्नीज की अच्छी मात्रा हृदय, रक्त वाहिकाओं और मूत्र मार्गों का संरक्षण करने में मदद करती है। अदरक का नियमित सेवन यूरिन में प्रोटीन का लेवल कम करता है।
फ्रेंड्स, वैसे तो अदरक सभी के लिए सुरक्षित है और इसके दुष्प्रभाव का जोखिम ना के बराबर है, लेकिन अगर आप इसका दैनिक रूप से बहुत ज़्यादा सेवन कर रहे हैं तो इसके कुछ संभावित नुकसान जरूर हो सकते हैं। अदरक के शुरुआती साइड इफेक्ट में हार्टबर्न, दस्त, मुंह में जलन और पेट की सामान्य परेशानी हो सकती है। अगर आप अदरक का सेवन से स्वस्थ रहना चाहते हैं तो पूरे दिन में 25 ग्राम से अधिक अदरक का सेवन ना करें। इससे अधिक अदरक के सेवन से बवासीर की परेशानी हो सकती है। उम्मीद करती हूँ आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी और आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी किया होगा। Thank you.